Let's start the topic Healthy Eating Habits and Hygiene सेतमद पोजन खान दियां आधता अते सफाई सेतमद पोजन खान दियां आधता असी किस तरह विद्यार्थियां दे विच डिवल्प करनिया ने सरीरी कती विदियां दे नाल खान पीन दियां सेतमद आधता अती सफाई वी जुरूरी है जिदों सरीर दे आंग सही तरह कम कर दे हन ता सरीर दे आंग दों में ही तांदरुस्त रहन दे हन जे में क्या जान दे है वारशा ना आधता जान दियां ने पावे कटी ये पोरियां पोरियां जी पर वारश्या आधता जान दियाने जे छडी ये थोडियां थोडियां जी असी अपने आप विच ते विद्यार्थियां दे अंदर सेत मंद आधता ड्वेल्प करनियाने सो साफ सफाई दे लई विद्यार्थया नू प्रेरिद करना है कि किस तरह असी साफ सफाई दे वर्तों करके ते चंगिया आता नल सेत मंद जिन्दगी जीव सकते हां नेक्स्ट इस बैलेंस डाइट पोश्टिक खुराक ज़नों पोश्टिक खुराक नीमेद तौरते लई जान्दी है सेस सबंदी चंगिया आता आते नीमेद सरेरी कभी आसकीते जान्दे हां ता असी एक सेत मंद जीवन चैली नल जिऊन्दे हां जी में क्या जान्द है? Every time you eat or drink, you are either feeding disease or fighting it कि जदो भी असी कुछ भी खा रहे हुन्दे हां या ता असी अपने शरीर नू रोग लगा रहे हुन्दे हां ते जा फिर रोग मुक्त कर रहे हुन्दे हां तो साड़ी डाइट, साड़ी खुराक, साड़ी शरीर नू बनाओ दी है तो इस दा सही होना बहुत जुरूरी है एक तंदरोस्त शरीर अपनी आप अती दुचियां प्रती सकरातमक रवये विक्सित करनविच सहायता करदा है तुसी देख्या होना कि जो विद्यार्थी अती जो अध्यापक तंदरोस्त होंदेने उपने आसपास वी खुशियां खेड़े वंड़ दे तानों नजर आणगे क्योंकि योना दारवया बहुत ही सकरातमक हो जानदा है होन असी एसारिया चंखिया आत्ता विद्यार्थिया विच किस तरह ड्युफ करनियाने सड़ा सवाल इह है सो अध्यापक से बान बहुत ही वदिया इंट्रस्तिंग वेते विच एसारियां गलना विद्यार्थिया नों सिखा सकदेने त्रुवा ग्रुप एक्टिविटी इएक्टिविटी असी किस तरा करांगे? इस एक्टिविटी दे लई असी पांच ग्रुप अपने बना सकते हां या फिर तुसी अपने क्लास ते विद्यार्थियां दे गिंती मुताबे ग्रुपिंग कर सकते हो एक गुरुप दे वेच तुसी 3-4 विद्यार्थी राख सकते हूँ ते 15 मिनट दा समा उना नो इस अक्टिविटी दे लई देख सकते हूँ जी में के असी गुरुप नंबर एक दे लई कोई टॉपिक निर्दारित करांगे उना नो असी टॉपिक दित्ता कि कार्वेच उपलब्द सेत्मंद पोजन्दी सुची त्यार करनी है ते उना ने दसना है कि उसनो असी सेत्मंद क्यों मान दे हां विद्यार्थिया नो इस अक्टिविटी दे लई सुचन्दा समा देओ गुरुप नमबर दो नो असी कारज दे सकते हां कि सीत्मंद खान पीन दियां चंगियां आता नो उच्षाहित करन ले कोई उस स्लोगन्स या नारे त्यार करने तो उना नो इस टॉपिक ते कम करन ले समा देओ गुरुप नमबर दो नो असी कारज दे सकते हां कि सीत्मंद पोजन वेचन दे लई एक उना ने पोस्चर या इष्टियार त्यार करना है ते सुचाह देनेने कि किस तरह असी सीत्मंद खान दियां आता बारे जागरुकता पैदा कर सकते हां उना नो पोस्टर बनोंदे लेई समादियो। ग्रुप नंबर चार नो असी टॉपिक दे सकते हां कि मीडिया नोजवाना दियां खान पीन दियां आता नो पर भावित करदा है उदारन सहत दसू। इए अक्टिविटी असी ग्रुप नंबर चार नो दे सकते हां। ग्रुप नंबर पांज नो असी कारज देना है कि सेतमद पोजन दे लाब लिखो। उना ने आपस दे विच डिसकस करके सेतमद पोजन दे की लाब नी उना बारे एक सुची त्यार करनी है। इस एक्टिविटी दे नाल बहुत ही थोड़े समय दे विच विध्यार थियानो तुसी बहुत इंट्रस्टिंग वे दे विच सेतमद पोजन बारे जानकारी दे सकते हूँ। संतुलित खुराक की हुंदी है। इस एक्टिविटी तो बाद अधियापक दा सकता है कि किस तरह योजना बाद खुराक तंद्रुस्त रहन लेई सानू लोडिन्दी है। अते संतुलित खुराक दा अर्थ है ओ खुराक जिस विच प्रोटीन, कार्पोहाइड्रेट्स, चर्बी, विटामिन लोडिन्दी अनुपात विच हुंदेने उसनों असी संतुलित खुराक केंदे हा। आओ फूड पिरामिद बारे जानिए। What is healthy food pyramid? जिवे के तुसी इस पिरामिद विच देख सकते हो के सबतों थले तो हानू bread, cereals, potatoes यानि आलू, bread, दाला ये नजर आणगे। उसतों उपर असी जियों जियों वद दे हां ता ए पिरामिद दा अकार छोटा हुंदा जान्दा है। इसता मतलब है कि सानू सबतों वद जो चीज लोडिन्दी है ओ हन carbohydrate जिनानू असी energy giving food केंदे हां। सो carbohydrates दे विच की आजान्देने cereals, bread अती आलू। इसतों उपर जदों असी जान्दे हां ता आन्देने fruits and vegetables। सो fruits दे vegetables जड़ी है इना दी मिकदार फिर सानू carbohydrates तो कट जाई दी है। इनानू असी protection food केंदे हां। जो की सान्नू protection पिमारिया तो बचा देले देन्दे हां। उसतों उपर जदों असी देख देहां ता सान्नू body building food नजर आन्देने। जिमें के milk, dairy products जिने भी तान्नू जिमें वर्तदे हो दूद, पनीर, दई ए आगे। इसतों उपर साड़े कोल meat, fish ये products जड़े ने वो तान्नू नजर आ रहे ने। इसतों उपर जान्दियां साड़े कोल जड़े food ने वो हन fats, oils अते confectionery। यानि के fats, oil ते मिठा ये सानू सब्तों cut amount देविच सब्तों cut मात्रा विच सड़े शरीर ले लुडिन्द है। विद्यार्थिया नो असी इस food पिरामिट बारे चानू करवा सकते हां कि बेस देविच साड़े कोल सब्तों धले, उस तों उपर साड़े कोल milk and dairy products आजान देने जो के साड़े bodybuilding food हन, meat, fish, etc. उस तों उपर साड़े कोल जो के साड़े शरीर नो बहुत ही थोड़ी मात्रा विच चाहिए देने वो आजान देने fats, oils. So, food pyramid बारे सानू विद्यार्थिया नो जानू जरूर करवाना चाहिदा है. So, we should prefer local healthy food. So, no to junk food. So, junk food दी वर्तों तों परेज करना चाहिदा है. Thank you so much. Hope you enjoyed this. Eat healthy, stay healthy.